नमस्कार, अच्छे दिनों में आपका स्वागत है। जबरदस्त अच्छे दिन आए हुए हैं जनाब। देखिए तो भारतीय अर्थव्यवस्था को पांच ट्रिलियन डॉलर की इकोनॉमी बनाने का दावा करने वाले प्रधानमंत्री किस तरह से इसे भीषण रसातल में ढकेले जा रहे हैं। जिन नेताओं ने भाजपा की वॉशिंग मशीन में धुलाई कराने से इनकार कर दिया, वे सब सीबीआई, ईडी और न जाने किन-किन जांच एजेंसियों के चंगुल में हैं। तृणमूल कांग्रेस के डर्टी मैन मुकुल राय हों या कर्नाटक के मुख्यमंत्री येदियुरप्पा, सब हो गए मिस्टर क्लीन और पूर्व वित्त मंत्री, गृह मंत्री पी चिदम्बरम के घर कूद कूद कर जांच एजेंसियां पहुंच गईं उन्हें हिरासत में लेने को। इसी कूद फांद BJP washing machine, washing powder के दौर में हम हाजिर हैं खोज खबर के नए एपिसोड के साथ, जिसमें हम चर्चा करेंगे हमारे इर्द गिर्द घट रही घटनाओं की, जिनकी आंच आती है हम सब तक। और क्यों ना कहिएगा कि अच्छे दिन आ ही गए हैं। 21 अगस्त यानी कल देश की राजधानी की सड़कों पर उतरा नीला सैलाब। Delhi के तुगलकाबाद इलाके में रविदास मंदिर को तोड़े जाने के खिलाफ दलित युवाओं का आक्रोश फूटा। हमने खोज खबर के पिछले एपिसोड में इस बात का जिक्र किया था कि संत रविदास मंदिर को तोड़े जाने पर और सरकार द्वारा इस पर कुछ भी न किए जाने पर दलितों की नाराजगी बढ़ रही है और जल्द ही अगर कुछ नहीं किया गया तो स्थिति विस्फोटक हो जाएगी। और बिल्कुल ऐसा ही हुआ। हजारों की तादाद में लोग पहुंचे रामलीला मैदान। Delhi और उसके आसपास के इलाकों से लोग जत्थों और जत्थों में पहुंचे। सबकी जबान पर जय भीम का नारा था। सब संत रविदास मंदिर को दोबारा बनाए जाने के लिए संकल्पबद्ध थे। उनका तर्क बिल्कुल साफ था, जिसे आप खुद भी सुनेंगे। वो सीधे-सीधे कह रहे थे कि जब आप राम मंदिर बनाना चाहते हैं तब नहीं देखते कि वो जमीन किसकी है, किसके नाम की है। सारे रास्ते निकाल लिए जाते हैं किसी भी हिंदू देवी देवता के मंदिर को बनाने के लिए। और यह हमारा 600 साल से भी ज्यादा पुराना मंदिर है, जिसके तमाम ब्यूरे मौजूद हैं और इसे मिनटों में तोड़ दिया जाता है और इसे बचाने के लिए सरकारें कुछ नहीं करती। चूंकि संत रविदास के मंदिर पर श्रद्धा दलितों की है, इसलिए दबंग जाती हैं और उनकी सरकार, जिसे उन्होंने खुल के कहा मनुवादी सरकारें, इसे गिराती हैं। सारा आक्रोश फूटा मोदी सरकार के खिलाफ।
जैसे सरकार का कहना है कि ये अवैध जगह पे था, तो राम मंदिर भी तो अवैध जगह पे है, इसके कागजात नहीं था, उसके भी कागजात नहीं है, तो इसके कागजात उसको भी हटाओ वहाँ पे, उसको भी कहीं और शिफ्ट करो।
तो राम मंदिर, ये रविदास मंदिर यहीं पे बनना चाहिए।
भीम आर्मी के नेता चंद्रशेखर सहित अनेक रविदासी नेताओं ने इस पूरे आंदोलन की कमान संभाल रखी थी। लाठीचार्ज हुआ, आँसू गैस छोड़ी गई, गिरफ्तारियाँ हुई, लोग डिटेन किए गए और मीडिया ने पूरी बेहियाई के साथ इसे ब्लैकआउट किया। दिन भर लाइव काटने वाले टीवी चैनलों के लिए हजारों की संख्या में राजधानी आए ये भारतीय नागरिक कोई बड़ी खबर नहीं बने। इस घटना के कुछ ही दिन पहले RSS प्रमुख Mohan Bhagwat ने अपने चिर परिचित अंदाज में आरक्षण पर पुनर्विचार, बातचीत करने की बात कही। यह बयान बहुत सोच समझ कर दिया गया और इसकी टाइमिंग भी ध्यान देने लायक है। आरक्षण के खिलाफ धीरे-धीरे सालों साल में जो नफरत भरी गई है उसकी पूरी फसल काटने का समय आ गया है। कम से कम RSS इसी क्रम में है, वहीं पहुँची हुई है RSS. इससे पहले भी 2015 में Mohan Bhagwat ने आरक्षण के खिलाफ बयान दिया था। आखिर क्यों दिया यह बयान, इससे किसके हित सत्ते हैं RSS के और भाजपा को, इससे क्या फायदा होता है, यह समझने के लिए दो तीन बिंदुओं पर ध्यान देना बहुत जरूरी है। मोदी सरकार पहले ही अगड़ी जातियों के लिए 10% आरक्षण का प्रावधान कर चुकी है और इसका असर हम सब ने 2019 के आम लोकसभा चुनाव में उसके परिणामों में साफ देखा था। दूसरा जो अहम फैसला इस सरकार ने किया है, जिस पे वो तेजी से आगे बढ़ रही है, वह है IAS में लेटरल एंट्री का। डिप्टी सेक्रेटरी, डायरेक्टर के स्तर पे 50% से अधिक जो पद हैं वो निजी क्षेत्र से भरने जा रही है। इस बारे में सहमति बन गई है। खबरें जून से छन-छन के हमारे पास आ रही हैं। इसी को कहते हैं लेटरल एंट्री। लेटरल एंट्री यानी अभी तक इन तमाम पदों पे जो सरकारी ओहदे हैं, जो बहुत अहम ओहदे हैं, वहां पहुंचने के लिए जो IAS का परीक्षा देते हैं, उसे पास करते हैं, सालों साल नौकरी करते हैं, वह पहुंचते हैं सेक्रेटरी लेवल पे, जॉइंट सेक्रेटरी लेवल पे, डायरेक्टर लेवल पे, और उनके पास फाइलों को पास करना, उन पे साइन करने का अधिकार होता है। ये जो लेटरल एंट्री का है, यानी पिछले चोर दरवाजे से निजी क्षेत्र में या बाहर से टैलेंट, बहुत ध्यान देने की बात है कि यहाँ टैलेंट के नाम पर इन सबकी एंट्री है। गोया कि चुनांचे जितने लोग IAS देते हैं उनमें टैलेंट नहीं होता। और यहाँ पर जो अभी कोशिश हो रही है वह 650 पदों में से सीधे-सीधे 400 के करीब पदों पर सीधे भर्ती की जाएगी।
इसका अर्थ हुआ कि भारतीय प्रशासनिक सेवा, जिसे IAS कहा जाता है, उसका पूरा चेहरा, पूरा स्वरूप बदल जाएगा। जिस तरह से इसमें दलित, आदिवासी, हाशिए पे पड़े हुए लोग, अल्पसंख्यक इनमें प्रवेश पा रहे थे, उनकी छुट्टी हो जाएगी या उनके लिए आकर्षण सेवा नहीं रहेगी। और उससे भी बड़ी बात जो छुपी हुई है कि इस तरह से आरक्षण की हो जाएगी छुट्टी। सरकारी नौकरियाँ पहले से ही नहीं हैं। स्कूल कॉलेजों में आरक्षण को मेरिट से कॉम्प्रोमाइज के तौर पर तकरीबन बीजेपी, RSS और पूरा जो राइट विंग ग्रुप है वो स्थापित कर चुका है कि जो कोटे से आते हैं उनमें क्षमता नहीं होती, उनमें मेरिट नहीं होता। यानी RSS अपने एजेंडे में तेजी से आगे बढ़ रही है। लेकिन तब भी देखिए कि इतना सब कर लेने के बावजूद वह आरक्षण पर लगातार निशाना साधे रहती है। और इसके पीछे मानसिकता यह है कि उसे एक विलेन के तौर पर मध्यम वर्ग के लिए पेश किया जाए, यह बताया जाए कि राष्ट्र के विकास में अगर कोई बाधक है तो वह है आरक्षण। सबसे दिलचस्प बात यह है कि आरक्षण के खिलाफ नफरत फैलाने का एजेंडा वह संस्था चला रही है जहाँ ब्राह्मणों के लिए 100% आरक्षण है। RSS की कमान सिर्फ और सिर्फ ब्राह्मणों के पास रहती है। इसका प्रमुख सिर्फ इसी जाति में पैदा हुआ व्यक्ति बनता है और पुरुष होता है। औरतों की तो वैसे भी यहाँ कोई एंट्री होती नहीं है। जिस तरह से Article 370 पर संघ ने देश भर में व्यापक जनमानस को अपने पक्ष में खड़ा किया, वही कवायद आरक्षण के मामले में वह कर रहे हैं। उनके मंसूबे साफ हैं, वे चाहते हैं आरक्षण का खात्मा। बहरहाल जो लोग जाति के खात्मे पर बड़ी ही मासूमियत से अलग-अलग ढंग की घोषणाएँ करते रहते हैं, कहते हैं कि हमें तो जाति पता नहीं, जाति है नहीं, उन्हें तमिलनाडु से आई इस मारक खबर को ज़रूर पढ़ना चाहिए। इसका वीडियो बताया जा रहा है कि वायरल है, अगर समय मिले तो देखना चाहिए। यह घटना तमिलनाडु के वेल्लूर के पल्लर नदी के किनारे बसे नारायणपुरम गांव की है, जहां दलित लड़के की लाश को नदी के किनारे जलाने के लिए पुल से ऊपर खाट से बांधकर नीचे उतारा गया। क्यों? क्योंकि नदी के किनारे जाने तक का रास्ता दबंग जातियों के पास था और वे इनकार करते हैं और वहां पर दलितों का कहना है कि लंबे समय से तनाव है और लाश तो जलानी है और उनके पास कोई और जगह नहीं है, इसलिए उन लोगों ने खाट से बांधकर लाश को नीचे उतारा और यह प्रक्रिया वो कुछ समय से कर रहे हैं।
यह है हकीकत हमारे देश की। अर्थव्यवस्था में तो हर तरफ फील गुड है, यानी सबके बल्ले बल्ले हैं, बहुत ही मजे में है अर्थव्यवस्था। रोज खबरों में इस बात की होड़ लगी रहती है कि किस क्षेत्र से कितने लोगों की छुट्टी की जा रही है, कितने लोगों को निकाला जा रहा है। तमाम कंपनियां, इंडस्ट्रीज खुद ही बदहाली का रोना रो रही हैं। उद्योगपति बता रहे हैं कि बहुत ही बुरे दिन हैं, उनके लिए कारोबार करना बहुत मुश्किल है। ऐसे तमाम लोग जो अभी तक ये कहते रहे हैं कि सारा का सारा एनवायरनमेंट इन्वेस्टमेंट के लिए, निवेश के लिए बेहतर है, वो आज खुलकर बता रहे हैं कि हाल बहुत बिगड़ गए हैं। आप देखिए कि पार्ले जी ने जहां घोषणा की कि वे दस हजार लोगों की छटनी कर रहे हैं, वहीं ऑटो इंडस्ट्री में चार से पांच लाख लोगों की छटनी हो चुकी है और इससे ज्यादा की संख्या में लोग बाहर हो जाएंगे। ऐसा मेरा और आपका नहीं मानना है, इस उद्योग में लगे हुए लोगों का, बिजनेस करने वाले लोगों का दावा है कि इतने लोग निकाले जा चुके हैं, भीषण मंदी है। इसी बीच एक दिल में चुभने वाला विज्ञापन दिखाई देता है नॉर्दर्न इंडिया मिल्स एसोसिएशन का। उन्होंने ऐसा विज्ञापन निकाला जो मोदी सरकार के मेक इन इंडिया समेत तमाम डेवलपमेंट के जितने दावे हो रहे हैं, उनके चेहरे पर एक कड़ा तमाचा है। इस विज्ञापन में इस बात का ऐलान है कि टेक्सटाइल इंडस्ट्री, कताई संघ और जो छोटी इकाइयां हैं इससे जुड़ी हुई, वे पूरी तरह से बर्बादी के कगार पर पहुंच चुकी हैं। दस करोड़ से अधिक लोगों का रोजगार सीधे-सीधे या परोक्ष रूप से इस इंडस्ट्री से जुड़ा हुआ है, इस कारोबार से जुड़ा हुआ है और इन सब पर बेरोजगारी की तलवार लटक रही है। करीब पचास लाख से अधिक लोगों का काम छिन चुका है। और यह विज्ञापन तमाचा मीडिया पर भी है, क्योंकि कायदे से ये एक बहुत बड़ी खबर थी जिसे मीडिया को कवर करना चाहिए था, लेकिन चूंकि मीडिया के लिए छटनी, बेरोजगारी, गरीबी, भुखमरी, ये सब खबरें नहीं बनती हैं, इसलिए मजबूरी में इस एसोसिएशन को विज्ञापन के तौर पर देना पड़ा और विज्ञापन के रूप में यह छपा, तभी हम तक पहुंच पाया। ठीक इसी समय देश की 41 ऑर्डिनेंस फैक्ट्रीज, जिन्हें हम आयुध निर्माणी भी कहते हैं, वे सब हड़ताल पे चल रही हैं। एक महीने की हड़ताल का नोटिस उन्होंने दिया है और यह हड़ताल पूरे देश में चल रही है, जिसमें करीब अस्सी हजार से अधिक लोग काम करते हैं और सारे के सारे लोग इस ऐतिहासिक हड़ताल में शामिल हैं।
ये लोग इन फैक्ट्रियों को निजी हाथों में सौंपने की जो सरकार की योजना है, इसका विरोध कर रहे हैं। वे अपने निगमीकरण या सार्वजनिक उपक्रम बनाए जाने के विरोध में हड़ताल पर गए हैं और लंबे समय से, पिछले डेढ़ दो साल से लगातार जो मंत्रालय है उससे ये लोग बातचीत कर रहे थे, डिफेंस मिनिस्ट्री से इनकी बातचीत चल रही थी और ये लगातार कह रहे थे कि जिस तरह से इन फैक्ट्रियों को मारा जा रहा है, इस पर सरकार को सोचना पड़ेगा। ये फैक्ट्रियां बहुत अहम हैं भारत के लिए, इन पे चर्चा बहुत कम है, लेकिन हमें ये ध्यान देना पड़ेगा कि भारत की जो सेना है, उसका जो गोला बारूद है, उसकी जो बाकी तमाम ज़रूरतें हैं, छोटे-छोटे नट बोल्ट्स हैं, ये सब यही कंपनियां, यही जो छोटी-छोटी इंडस्ट्रीज हैं, ये बनाती हैं। और भारतीय सेना के अलावा इनसे कोई और सामान नहीं खरीदता, ये इनका एग्रीमेंट होता है। ये सिर्फ प्रोड्यूस ही करती हैं भारत सरकार के लिए। पिछले साल जब मैं कुछ फैक्ट्रियों में गई थी, तब उस समय भी वे बुरी तरह से तबाह थी और बंदी के कगार पे खड़ी हुई थी। इनके मालिकों ने उस समय बताया था कि सरकार की जो योजना बदली है, सरकार की जो स्कीम्स बदली हैं, उसकी वजह से तबाही के कगार पे वे सब खड़े हुए हैं। इनकी जो पूरा एक्सीलेंस है, जो पूरी स्किल है, वह सिर्फ और सिर्फ सरकार, डिफेंस मिनिस्ट्री और वहाँ से आने वाले ऑर्डर पर है। अगर वहाँ से ऑर्डर नहीं आता तो इनके पास करने के लिए और अपने कारीगरों को काम देने के लिए कुछ भी नहीं होता। एक साल पहले भी बहुत जगहों पर ये जो मशीनें थीं, इन पे ताले लगे हुए थे। उस समय लग रहा था कि बातचीत से यह सरकार कुछ हल निकालेगी और इन्हें भी भरोसा था कि सरकार इतनी ज़्यादा डिफेंस की बात कर रही है, सुरक्षा की बात कर रही है, मेक इन इंडिया की बात कर रही है, तो कोई रास्ता इनके लिए भी निकलेगा। अभी अस्सी हज़ार से अधिक कर्मचारी हड़ताल पर हैं। एक महीने की ये ऐतिहासिक हड़ताल है। ऐतिहासिक इसलिए क्योंकि इसमें तीन यूनियन शामिल हैं, तीनों की विचारधारा अलग-अलग है। All India Defence Employees Federation, Indian National Defence Workers Federation, भारतीय प्रतिरक्षा मजदूर संघ, ये तीनों ही तीनों इस हड़ताल में शामिल हैं, सरकार से निगोशिएट कर रही हैं, जिसमें जो आखिरी वाली यूनियन है वह भाजपा से जुड़ी हुई है। वहाँ पे भी लोगों का कहना है कि सरकार सुनने को तैयार नहीं। All India Defence Employees Federation के सी श्री कुमार, उनका कहना है, जब हमने उनसे बातचीत की तो उन्होंने कहा कि मोदी सरकार को इस देश की सुरक्षा से कोई ज़्यादा मतलब नहीं है, वह उससे समझौता कर रही है, क्योंकि इस देश की सुरक्षा की गारंटी करने वाली ये जो ऑर्डिनेंस फैक्ट्रियां हैं, इनके साथ सरकार लंबे समय से धोखाधड़ी कर रही है। यह शर्मनाक है। उनका कहना है कि ये चाहती है कि बीएसएनएल की तरह हम भी पूरी तरह से पंगु हो जाएं और उसके बाद वह हमारे शेयर बेच दे। अंत में कश्मीर।
कश्मीर सुलग रहा है और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भी इसकी तपिश काफ़ी महसूस की जा रही है। अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप जिस दबंगई के साथ मध्यस्थता करने पर अड़े हुए हैं, बिल्कुल उतारू हैं, उससे लगता है कि वह दूर की कौड़ी खेल रहे हैं। हो सकता है कि 370 को हटाना भी किसी अलग ढंग की आपसी समझदारी का हिस्सा हो, क्योंकि यह अकारण नहीं हो सकता कि उधर डोनाल्ड ट्रंप कश्मीर पे मध्यस्थता की बात करें और इधर कश्मीर सुलगने लगे। उधर विरोध भी सिर्फ कश्मीर या देश में नहीं, पूरी दुनिया में फैल गया है। अमेरिका से लेकर लंदन तक 370 को हटाने और कश्मीर को कैद में तब्दील करने के मुद्दे पर प्रदर्शन हो रहे हैं। लंदन में दलित संगठनों ने साउथ एशिया सॉलिडारिटी ग्रुप के साथ मिलकर कश्मीर में 370 को हटाए जाने और कश्मीर में जो ह्यूमन राइट्स का वायलेशन हो रहा है उसके खिलाफ विरोध प्रदर्शन किया। इसमें राजरत्ना अंबेडकर, जो भीमराव अंबेडकर के ग्रैंड नेफ्यू हैं, कल्पना विल्सन जो इस फोरम से जुड़ी हुई हैं, और उनके साथ बड़ी संख्या में पत्रकारों, कार्यकर्ताओं, एक्टिविस्ट ने शिरकत की। कार्यक्रम के अंत में फैज़ अहमद फैज़ की मशहूर नज़्म हम देखेंगे, लाजिम है कि हम भी देखेंगे वो दिन की जिसका वादा था, इसे गाया श्रीलंका की निर्मला राजा सिंघम ने।
जब अर्ज़े खुदा के काबे से हम देखेंगे, सब बुतों दुआए जाएंगे, हम आले सफा मातूदे हरों मसुनादे पे बताए जाएंगे, सब ताजे उचारे जाएंगे, सब तायु उचारे जाएंगे, सब तख्ते गिराए जाएंगे, हम देखेंगे, हम देखेंगे, लाजिम है कि हम भी देखेंगे। हम।
खोज खबर के इस एपिसोड में इतना ही। बना रहेगा हमारा और आपका साथ। देखते रहिए खोज खबर, लाइक करिए, शेयर करिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाइए। फिर मिलते हैं ऐसे ही कुछ सुलगते हुए सवालों के साथ। शुक्रिया।